हलो गाइस आज हम बात करने वाले हैं टुइन फ्लेम जर्णी में दिखने वाले एक विशेश प्रिकार के पक्षी की कववा सबी लोग जानते हैं पूरी दरहा से काला होता है और ये ज़ादा तर हमारे पित्रों को या हमारे एंसेस्टर को डिनोट करता है और इसी के साथ कई सारी भ्रांतिया भी हैं कि भाई अगर कववा सिर्पे बैठ जाये तो इनसान मर जाता है या उसके मरने की जूटी अफवा ओड़ जाती है और ऐसी कई सारी चीजें कववे से जुड़ी हम बच्पन से ही सुनते और देखते आ रहे हैं लेकिन अगर इन्फ्लेम जर्णी में हैं और आपको लगातार या तो कववा देख रहा है या उसकी आवास आ रही है तो ये बताता है कि इस समय आप पर या आपके पार्टनर के उपर किसी तरह की डेविल एनर्जी, एंसेस्टर कर्स, कोई बैट कर्मा, कोई ब्लैक मैजि कोई इवेल आई अटेक या कोई वेंपायर अटेक होने वाला है या आल्रेडी हो चुका है जब भी आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा लो होती है तब आपको कववा दिखाया जाता है जो ये बताता है कि आपको अपनी एनर्जी को पॉजिटिव कर लेना चाहिए अगर आपके बहुत ज़्यादा मन में या दिमाग में बुरे विचार आ रहे हैं नेगिटिव थॉट आ रहे हैं ओवर थिंकिंग आ रही है आप अपनी जर्णी को और अपने पार्टनर को लेके बहुत ज़्यादा डाउट की एनर्जी में जा रहे हैं बहुत ज़्यादा डाउ नहीं होते हैं तब भी आपसे ये बोला जाता है कि आपको अपने एंसेस्टर की हीलिंग करनी चाहिए पित्रों के लिए कुछ विशेश करना चाहिए अभी के समय तो श्राद पक्षा आने वाले हैं ऐसे में अगर आपको कवे की आवाज सुनाई दे रही है या आपको कवे क दर्शन हो रहे हैं तो आपको उन्हें भोजन कराना चाहिए उनके लिए दाना पानी रखना चाहिए और उन्हें मार कर नहीं भगाना चाहिए बलकि उनका सम्मान करना चाहिए इसके साथ कव्वा आपको तब भी दिखाई देता है जब आपके पार्टनर आपके बारे में नेगेटिव सोच रहे होते हैं या आप उनके बारे में नेगेटिव सोच रहे होते हैं या आप और आपके पार्टनर को इस जर्णी के आगे का भविश्य दिखाई नहीं देता है साथ में आपको कवे की आवास या कवे के दर्शन तब होते हैं जब आप बहुत जादा लो बाइब्रेशन में जा रहे हैं और आप पे किसी ना किसी गलत तंत्र मंत्र बिद्या का प्रियोग किसी के दुआरा किया जा रहा है तो ऐसे में आपको खुद को प्रोटेक्ट रखना चाहिए, उन्हें धन्यवाद कहना चाहिए, कि उन्होंने संकेत के माद्यम से आपको सत्त कर दिया. All the best, God bless you.